हालो फ्रेंड्स आज हम सीखेंगे इस वीडियो में कि किसी भी फाइल में पासवर्ट कैसे लगाते हैं पासवर्ट लगाने के हमें आउस्ता पड़ती है किसी भी कंपनी में जो हम काम करते हैं तो बहुत सारे फाइल हमारी होती हैं बहुत ही प्रटेंट होती हैं और वैलेवल होती हैं यह किसी गलता आदमी के हाथ में न लग जाए इसके लिए हम इसमें पासवर्ट लगा रखते मीरे से है मेरे पास अब क्या करना है कि आप जाएंगे window में window में एक option मिलेगा आपको prepare का आपको प्रिपेर में जाके manuscript document मिलेगा यहां किल करना है यहां password पूछ रहा है password आप देदें कुछ भी मैंने 123 दे दिया और इसे और ओके कर दिया, इसमें रे इंटर पासवर्ट पूछ रहा है, मैंने दुबारा 123 दे दिया और ओके कर दिया, अब इसमें पासवर्ट सेट हो गया है, इस फाइल को हम सेप कर लेते हैं, जब दुबारा इस फाइल को हम खोलेंगे, यह मैंने खोला, तो यह इसमें ये फाइल नहीं खुलेगा मैंने इसमें जो पहले पासवट दिया है वह AMYे इस में इंटर करता हूं मैं मैंने 123 इंटर कर दिया और इसे कर दिया और यह file हमारा खुल गया अब यदि इस सी pass-word को यदि हमें हटाना है किसी कारण से तो हम दुबार्थ इसी window में जाएंगे विंडो में जाएंगे और prepare में जाएंगे prepare में in script document में जाएंगे जो हमने पहले से password set किया है इसे हम delete कर देंगे और ok कर देंगे और इस file को हम save कर लेते हैं तो यह file हमारा save हो गया और यह अब इसमें कोई password नहीं लगा है यह हमारी file पहले जैसी हो गई है इसी तरीके से यदि हमारे पास कोई word की file है तो word की file में भी हम password लगा सकते हैं इसके लिए हम word की file लेंगे, इसे open करेंगे तरीका वही सेम है जैसा कि Excel में था विंडो में जाएंगे प्रिपेर में जाएंगे इनस्क्रिप डॉक्मन में जाएंगे पासपर्ट दे देंगे इसमें मैंने 456 दिया है आप कुछ भी दे सकते हैं इसमें और इसे ओके कर देंगे रेंटर पासपर्ट पूछ रहा है मैंने दुबारा 456 दे दिया और ओके कर दिया इस फाइल को मैंने सेप कर दिया अब जब इस फाइल को मैं दुबारा उपन करूँगा तो ये इसमें पासपर्ट पूछ रहा है और यह बीने password के नहीं खुलेगा तो मैंने password डाल दिया इसमें और इसे ok कर दिया तो यह मेरी word की file अभी एक खुल गई है और इसे मैंने save कर दिया और इसे यदि इसमें password हटाना है तो फिर वही करेंगे आप इस file को पहले open कर लेंगे window में जाएंगे prepare में जाके in script document में जाएंगे जो password set किया है उसे आप delete कर देंगे और इसे ok कर देंगे और इस file को आप save कर लेंगे अब जो दुबार इस file को खोलेंगे तो इस file में password नहीं मांगेगा यह file पहले जैसी होगे बीना password के तो इस तरीके से हम file में password लगाते और हटाते हैं तो company में यह password जो है file में लगाके रखी जाती है data के safety के लिए तो दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही thank you झाल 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 झाल